नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं LED board. LED board आपको कहां कहां देख सकते हैं। LED board आपको डी टी सी की बसों में दिख जाएंगे, बहुत सारी जगह आपको LED board दिख जाते हैं, हाईवे पर दिख जाते हैं, दुकानों के बाहर दिख जाते हैं। वो कैसे बना सकते हैं आप अपने घर में और कहां दिखाओ, और मेरी थंबनेल पे आपको LED board दिखा होगा, उसे कैसे बना सकते हैं। उसे बनाने के लिए आपको कुछ जो भी सामान चाहिए होगा वो आपको दिल नई दिल्ली से मिल जाएगा और आप अपने घर पे लाकर उसे असेंबल कर सकते हैं, उसमें सब प्रोग्राम डाल सकते हैं। उसको कैसे किया जाता है पूरी वीडियो देखेंगे। और भाई वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कीजिए, मुझे भी आगे बढ़ाइए। मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो ढूंढ ढूंढ के लाऊंगा और आपको।
हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे LED board बनाना। आज के समय में बहुत ही ज़रूरी है और बहुत ही काम आने वाली चीज़ LED board, जो मार्केट में बहुत ही ज़्यादा बिकने वाली चीज़ है। तो ये अपनी नीली प्लेट जो मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है, इसके अलग अलग कलर, जैसे कि आपको पहले दिखा दिया मैंने, ये नीली है और ये सफ़ेद है और ये आपकी प्लेट हरी है और ये प्लेट लाल है। इसके अलावा भी आपको आर जी बी प्लेट भी मिलेगी मार्केट में देखने के लिए, जो ऐसी होगी। इसमें आपको नीले, लाल, हरे तीनों कलर और सफ़ेद, चार कलर भी मिल सकते हैं इसमें। इसको <clears throat> चलाने के लिए आपको चाहिए होगा एक कार्ड। इस कार्ड के अलग अलग नंबर आते हैं जो कि इस प्लेटों में लगता है। इसके लिए आपको आर जी बी टाइल के लिए दूसरा कार्ड लाना पड़ेगा जो मार्केट में आसानी से मिल सकता है। और आपको चलाने के लिए चाहिए होगा एल ई डी ड्राइवर, जो कि आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। ये ड्राइवर आपको पाँच वोल्ट, बीस एम्पियर, दस एम्पियर, चालीस एम्पियर और उससे ज़्यादा एम्पियर में मिलेगा। लेकिन याद रहे, आपको बारह वोल्ट का एम्पियर एडाप्टर बिल्कुल नहीं लेना है।
हम्म।
अच्छा, तो हम आपको अब LED board कंप्लीट करके दिखाते हैं। याद रहे दोस्तों, ये एरो के निशान इधर कोई होने चाहिए, ऐसे में हमारी प्लेट लगेगी। अगर इसको हम ऐसे कर देंगे गलत हो जाएगा फिर, इसलिए हमको याद रहे अपनी प्लेट हमने ऐसे ही रखनी है। और इसके कनेक्शन करना हम आपको बताते हैं। इसके लिए आपको चाहिए होगा कनेक्शन वायर, जो कि मार्केट में आसानी से मिल सकती है।
अब क्या करेंगे हम, इनके कनेक्शन करने के लिए पहले हम कार्ड में कनेक्शन कर देते हैं आपको। ये टू लाइन का कार्ड है, आप चाहें तो three line, four line, six line, जैसे आपको ज़रूरत हो वैसे आप मार्केट से ले सकते हैं। इसके लिए आपको आप कनेक्शन करने बताते हैं हम। ये टाइल में हमने कनेक्शन कर दिए हैं, आप देख सकते हैं। याद रहे इसी तरह कनेक्शन करने हैं। और इसको आगे बढ़ाने के लिए यही कनेक्शन वायर लगेगी। ये हमने कार्ड के कनेक्शन करके आपको दिखा दिए हैं। अब हम एडाप्टर से कनेक्शन करेंगे। ये देखिए दोस्तों, आपको ये वायर भी मार्केट से मिल जाएगी। अगर आपको ये वायर नहीं मिलती है या आप नहीं लेना चाहते हैं तो आप नॉर्मल वायर भी यूज कर सकते हैं, चाहे तो ये वायर भी यूज कर सकते हैं, लेकिन जो हमने मार्केट से वायर मंगवाई है आपको हम उसी से कनेक्शन करना बताएंगे। दोस्तों आप देख रहे हैं इसमें प्लस और माइनस के कनेक्शन दिए हुए हैं। तो हमारी रेड वायर प्लस होती है और ब्लैक माइनस होती है।
व्हाट्सएप में ना जाएगी या कम कर दूँ।
तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये हमने कनेक्शन कर दिए हैं। अब आप सोच रहे होंगे हमने दो कनेक्शन क्यों निकाले हैं, तो आपको बता दें, एक कनेक्शन हम टाइल को देंगे और दूसरा कनेक्शन ये कार्ड को देंगे। ये देखिए दोस्तों, ये आप देख रहे होंगे जी एन डी मतलब ग्राउंड, ये अपनी ग्राउंड ब्लैक तार ग्राउंड होती है, इसलिए हम ब्लैक तार ग्राउंड में जोड़ देंगे।
प्लस फाइव we मतलब प्लस पाँच वोल्ट, यानी कि हमारी रेड वायर प्लस होती है, इसलिए हम इसको प्लस में जोड़ देंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे कार्ड के कनेक्शन कंप्लीट हो गए हैं। अब हम टाइल्स को कनेक्शन देंगे। आप देख सकते हैं ये हमारा ग्राउंड है और ये प्लस है, इसलिए हम ग्राउंड में अपनी ब्लैक वायर मतलब माइनस देंगे और रेड वायर प्लस होती है, इसलिए हम इसको प्लस के ऑप्शन में देंगे। और इसके कनेक्शन आप देख सकते हैं नीचे भी इसी से देंगे।
अब कह लो इसी तरह सबसे मिलाना है।
इसी तरह आगे सब कनेक्शन आप कर सकते हैं, जो कि हम आपको कंप्लीट करके दिखाएंगे ताकि आप किसी परेशानी का सामना ना कर सकें।
लो लूँ।
नहीं नहीं।
हम्म।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारे कनेक्शन लग गए हैं और आप इस यहाँ से वायर उठा के इसमें कनेक्शन दे सकते हैं और यहाँ से वायर उठा के इसमें कनेक्शन देख सकते हैं। इसलिए अब हम आपको बता दें कि जो बीस एम्पियर का एडाप्टर होता है फाइव वोल्ट ट्वेंटी एम्पियर, जी हाँ, पाँच वोल्ट बीस एम्पियर एडाप्टर सिर्फ चार टाइल ही चलाएगा। और अगर आपने इससे अधिक टाइलें चलानी है तो उसके लिए अलग एडाप्टर आपको रखना पड़ेगा, जैसे पाँच वोल्ट साठ एम्पियर, पाँच वोल्ट चालीस एम्पियर, ऐसे आपको एडाप्टर मार्केट में आसानी से मिल जाएंगे। अभी हम आपको आठ टाइलों का एडाप्टर दिखाते हैं। और अब हम आपको लेके चलते हैं प्रोग्राम कैसे बनाते हैं वो दिखाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, मैंने आपको पहले बताया हुआ है H D you six A ये हमारा कार्ड नंबर है, जो कि हमारे कंप्यूटर अथवा लैपटॉप में इसकी एप्लीकेशन एप्लीकेशन डाल के रख सकते हैं। तो अब हम आपको प्रोग्राम बनाने के लिए दिखाते हैं। इससे क्या सबसे पहले ज़रूरी होगा एक पेन ड्राइव। जी हाँ, पेन ड्राइव में लैपटॉप से प्रोग्राम डालने के बाद हमको इसमें लगाना होगा, जो कि लगाने के बाद फिर निकाल लेना होगा, तभी हमारा प्रोग्राम चालू होगा। याद रहे दोस्तों, आपको इसमें ये आपको दो ऑप्शन दिख रहे हैं एसी के। जी हाँ, एक में न्यूट्रल और एक में फेस होगा। अब आप सोच रहे होंगे ये तीसरा ऑप्शन क्यों है। जी हाँ, ये तीसरा ऑप्शन हमारा अर्थ का है, इसलिए अर्थ अगर आपके पास है तो आप दे सकते हैं, अगर नहीं है तो ज़रूरी नहीं है। अब हम आपको प्रोग्राम बनाना बताते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आप, ये हमारा लैपटॉप है और इसमें आप देख सकते हैं एच डी दो हज़ार अठारह का एप्लीकेशन डला हुआ है, जिसको हम ओपन करेंगे। आप देख सकते हैं ये हमारा प्रोग्राम पहले से बना हुआ है, इसलिए हम ये अभी डाल डाल के आपको नहीं दिखाएंगे। इसको हम डिलीट कर देते हैं यहाँ से, आपको नए सिरे से बना के प्रोग्राम दिखाएंगे, जिससे कि आपको कोई परेशानी ना हो प्रोग्राम बनाने में। अब आपको जाना होगा सेटिंग्स में। आप देख सकते हैं ये सेटिंग है, इसको हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद सिस्टम सेटिंग में जाएंगे, स्क्रीन सेटिंग में जाएंगे। अब ये हमारा पासवर्ड मांग रहा है, तो दोस्तों पासवर्ड जो आपने डाला होगा वही आपको डालना होगा, इसलिए जो हमने डाला हुआ है वही डालेंगे। दोस्तों यहाँ से हम अपना कार्ड नंबर चूज करेंगे। हमारा कार्ड नंबर था you six A.
तो दोस्तों ये देखिए हमारा कार्ड नंबर है you six ए। अब हम इसको सिलेक्ट करेंगे। तो दोस्तों अब आप यहाँ से अपनी हाइट और विड्थ सेट करेंगे। अगर आपकी टाइल आठ है लंबाई में और दो है चौड़ाई में तो आपका बनता है बत्तीस एक सौ अट्ठाईस। तो हमारा बोर्ड तैयार है बत्तीस से और एक सौ अट्ठाईस का, इसलिए हम यहाँ से ओके कर देंगे। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, सब टाइटल में जाएंगे। ये आप देख सकते हैं सब टाइटल, इसको हम ओपन करेंगे। अब आप देखिए हमारी स्क्रीन ओपन हो गई है। तो दोस्तों अब हम इसमें लिखेंगे जो भी लिखना होगा हमें। जैसा कि आप जानते हैं जो प्रोग्राम हमें चलाना है उसका नाम यहाँ पे डालेंगे। तो दोस्तों देखिए हमने अपना नाम डाल दिया है और यहाँ से हमारा फ़ॉन्ट साइज बढ़ेगा। ये देखिए दोस्तों फ़ॉन्ट साइज बढ़ गया है। अब हम यहाँ से अपना प्रोग्राम कैसे चलाना है और किस तरह से रखना है, ये देखिए कंटिन्यूटली मूव लेफ्ट कर देते हैं हम। आप देख सकते हैं हमारा प्रोग्राम कैसे चल रहा है। अगर आपको स्पीड कम या ज़्यादा लग रही है तो आप देख सकते हैं ये हमारा स्पीड का ऑप्शन भी दिया हुआ है, इसलिए हम स्पीड कम और ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों स्पीड हमारी कम हो गई है। याद रहे दोस्तों जितना हम स्पीड कम करेंगे यहाँ से उतनी स्पीड हमारी बढ़ेगी और जितनी हम बढ़ाएंगे उतनी स्पीड हमारी प्रोग्राम में कम होगी। इसलिए हम अभी पच्चीस रखते हैं। देखिए बीस हमारा स्पीड तेज था और पच्चीस हमारा स्पीड कम है। तो दोस्तों हमारा प्रोग्राम बनके तैयार हो गया है। अब हम आपको बताते हैं कि प्रोग्राम पेन ड्राइव में कैसे डालेंगे। जी हाँ दोस्तों, अब हम पेन ड्राइव अपने लैपटॉप में लगाएंगे।
ये देखिए दोस्तों, पेन ड्राइव लैपटॉप में लग गया है और उसके बाद अब आप देख सकते हैं यूडिक्स में हम जाएंगे और फिर अपना प्रोग्राम यूडिक्स में सेंड करेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा प्रोग्राम कंप्लीट हो गया है। अब हम आपको बोर्ड में चला के दिखाएंगे। तो दोस्तों अब हम आपको बोर्ड चला के दिखाते हैं। जैसा कि हमने आपको पहले बता दिया है कि पेन ड्राइव कार्ड में लगाना है, इसलिए हमने पहले पेन ड्राइव कार्ड में लगा दिया है। अब हम आपको बोर्ड चला के दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारा बोर्ड चालू हो गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं, अभी तो हमने इस पे अपना नाम डाला हुआ है। आप जो चाहें वो डाल सकते हैं, जो चाहें लिख सकते हैं और जो चाहे प्रोग्राम डाल सकते हैं। जैसे किसी की बर्थडे पार्टी हो गई, किसी की शादी हो गई, या ऐसे कई फंक्शन होते हैं, आप जो चाहें प्रोग्राम इसमें बना सकते हैं। और चाहें तो आप इसमें टाइम सेट कर सकते हैं, डेट और टाइम सब कुछ आएगा। तो दोस्तों, है ना कमाल की चीज। आपको पता है कि आज के समय में सबको पैसे की जरूरत है और हर एक आदमी चाहता है कि पैसा कहीं से आए। तो दोस्तों, ये सबसे अच्छा और सबसे बढ़िया और सबसे सस्ता बिजनेस है जो आप अपने घर में आसानी से बिजनेस कर सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि इस बिजनेस में आपका ज्यादा पैसा नहीं लगेगा, लेकिन इनकम इतनी होगी कि आप हैरान हो जाएंगे। जी हाँ, आप महीने का साठ से सत्तर हजार रुपए आराम से कमा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब करें। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और अगर इस वीडियो के माध्यम में कोई सवाल पूछना हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। नमस्कार दोस्तों।